सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल BNC Universe को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप तक पहुंचे हमारे वीडियो सबसे पहले।
हाय दोस्तों, मेरा नाम है विश्वास और आप देख रहे हैं BNC Universe चैनल। आज हम लेके आए आपके लिए एक ऐसा वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कि सिंगापुर में जॉब किस तरह से लें और कौन-कौन से वो कैंडिडेट हैं जो कि सिंगापुर के लिए सिलेक्ट हुए हैं हमारी पिछली जो रिक्रूटमेंट हुई थी उसमें। तो इसके बारे में आज का पूरा वीडियो है, so let's start the video. जैसे आप सबको पता होगा कि सिंगापुर में अगर आपको जॉब चाहिए देन आपको एम्प्लॉयर का कांटेक्ट करना चाहिए, ना कि किसी रिक्रूटमेंट एजेंसी का, क्योंकि उनके ऑफिशियल वेबसाइट में लिखा है कि वो कोई भी रिक्रूटमेंट एजेंसी को जो है एंटरटेन नहीं करते और जो भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है वो एम्प्लॉयर और कैंडिडेट के बीच में होता है, बीच में कोई रिक्रूटमेंट एजेंसी की गुंजाइश नहीं होती। लेकिन हकीकत कुछ और है, क्योंकि ये देखा गया है कि काफ़ी सारे रिक्रूटमेंट एजेंसी ऐसे हैं जो कि सिंगापुर में ऑलरेडी काम कर रहे हैं और जिनको कि काफ़ी लार्ज स्केल में जो है काम मिल भी रहा है एम्प्लॉयर की तरफ से, और वो लोग जो हैं एम्प्लॉयर के बिहाफ पे रिक्रूटमेंट भी कर रहे हैं। लेकिन जैसे वीज़ा का प्रोसेस जो है वो एम्प्लॉयर को करना पड़ता है, तो वो चीज़ जो है रिक्रूटमेंट एजेंसी एम्प्लॉयर के बिहाफ पे कर देती है। तो कहीं ना कहीं वही चीज़ है कि एम्प्लॉयर को जो है सारी चीज़ें देखनी है, लेकिन हकीकत में जो है रिक्रूटमेंट एजेंसी काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है। तो अगर आपको जॉब चाहिए देन अगर आप ऑफिशियल वर्ड्स पे जाएं देन आपको जो है एम्प्लॉयर को कांटेक्ट करना चाहिए सिंगापुर में। फिर अगर उनके पास वैकेंसी है देन वो लोग जो है आपको बुलाएंगे। बट जैसे कि इंडिया में भी अभी चल रहा है कि काफ़ी सारे ऐसे रिक्रूटमेंट एजेंसी हैं जो कि सिंगापुर के लिए जो है रिक्रूटमेंट करते हैं, तो आप ऐसी रिक्रूटमेंट एजेंसी को जो है कांटेक्ट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपके लिए कोई वैकेंसी है या नहीं। जहाँ तक रही हमारी रिक्रूटमेंट की बात, देन हमने जो है एक रिक्रूटमेंट एजेंसी जो कि सिंगापुर में है उनसे बात की थी और उन्होंने जो है हमारे कुछ कैंडिडेट मांगे थे कुछ पोजीशन के लिए, तो उनको जो है हमने काफ़ी सारे कैंडिडेट की सीवी जो है फॉरवर्ड की और फिर वो लोग जो है उसमें से कुछ कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किए हैं जिनके बारे में आज हम बताएंगे हमारे इस वीडियो में। और जो लोग भी शॉर्टलिस्टेड हुए हैं उनको एक स्काइप इंटरव्यू देना है और वो स्काइप इंटरव्यू की डेट भी काफ़ी जल्दी अनाउंस कर दी जाएगी वाया मेल, और वो लोग जो है वो स्काइप इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं। और जैसे उनका स्काइप इंटरव्यू क्लियर होता है देन उनका वीज़ा का पूरा प्रोसेस जो है वो हम कर देंगे और फिर वो लोग जो है सिंगापुर जा सकते हैं। तो जो लोग भी यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं मैं उनका नाम यहाँ पे बता देता हूँ। तो सबसे पहला जो नाम है वो है हितेश एम ब्रह्मभट्ट, जो कि लॉजिस्टिक एग्जीक्यूटिव के तौर से जो है यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं। देन यहाँ पे जो है स्टाफ नर्स की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी और यहाँ पे कुछ लोग सिलेक्ट हुए हैं एज स्टाफ नर्स और जो स्टाफ नर्स में सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं उनका नाम है हिनल विष्णु भाई पटेल और दूसरे जो यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं उनका नाम है ख्याति मनसुख भाई व्यास और जो यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं स्टाफ नर्स में वो हैं सरोजनी शाह और संगीता मिश्रा। तो ये लोग जो हैं यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं as staff nurse in Singapore और इनका भी जो है इंटरव्यू होगा। लेकिन जैसे मैंने कहा था कि स्टाफ नर्स के लिए कुछ अलग रिक्वायरमेंट है, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी then उसे ज़रूर देख लीजिएगा। और यहाँ पे जो लोग भी सिलेक्ट हुए हैं उनको जो है मेल के थ्रू से भी बता देंगे कि कब रहेगा इनका स्काइप इंटरव्यू और क्या-क्या जो रिक्वायरमेंट है वो अलग है, वो मैं यहाँ पे जो है उनको बता दूँगा। और अगर हम यहाँ पे जो है आगे बढ़ें और देखें कि और कौन से कैंडिडेट जो है सिलेक्ट हुए हैं, देन एडमिन असिस्टेंट के लिए जो यहाँ पे है पार्थ परमार सिलेक्ट हुए हैं और उसके बाद जो है कुक के लिए यहाँ पे राजेश शुक्ला सिलेक्ट हुए हैं और साथ ही साथ वेटर के लिए यहाँ पे मौलिक पटेल जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं। तो ये सारे कुछ कैंडिडेट थे जो कि सिलेक्ट हुए हैं सिंगापुर की हमारी जो पिछली रिक्रूटमेंट थी, क्योंकि काफ़ी कम रिक्रूटमेंट हमारे पास आती है क्योंकि हमारी कंसल्टेंसी अभी काफ़ी ज़्यादा नहीं है, जिसकी वजह से जो है हमारे पास रिक्रूटमेंट काफ़ी कम आती है और कोविड की टाइम होने की वजह से भी जो है रिक्रूटमेंट की संख्या काफ़ी ज़्यादा कम है। दो ही अभी हमारे पास जो है प्रोसेस चल रहे हैं, एक माल्टा के लिए और एक सिंगापुर के लिए। तो ये है सिंगापुर का रिज़ल्ट। माल्टा का रिज़ल्ट जो है हमने पहले ही अनाउंस कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है देन हमारी जो दूसरी चैनल है बीएनसी इन्फॉर्मेशन, उसमें ज़रूर विजिट कीजिए। उसमें जो है हमने इसका पूरा डिटेल रखा है कि कौन-कौन से कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं और आगे का क्या प्रोसेस रहेगा। तो इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि आप जो है हमारे दोनों चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रखें और आप जो है हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें। वैसे सिंगापुर में जो भी लोग सिलेक्ट नहीं हुए हैं उनको अपना दिल छोटा करने की ज़रूरत नहीं है। इन फ्यूचर काफ़ी सारी वैकेंसीज आ सकती हैं। जैसे कहा जा रहा है कि जुलाई के बाद काफ़ी सारी चीज़ें जो है नॉर्मल हो जाएंगी, तो हो सकता है कि हमारे पास तब काफ़ी सारी वैकेंसी आए, देन तब जो है आप फिर ट्राई कर सकते हैं। बट फ़िलहाल के लिए यही थे कुछ कैंडिडेट जो कि अभी सिलेक्ट हुए हैं। तो बस इतना ही कहना चाहता था आज के हमारे इस वीडियो में। होप कि आपको हमारा जो वीडियो है वो पसंद आया हो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। This is Vishwas signing off, stay connected.